नमस्ते, स्वागत है आपका। मैं हूं Dr Devendra Dhawan. हम आज डिस्कस कर रहे हैं अपना टॉपिक Space technology का, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी का। हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और एग्जाम में हमारे जो क्वेश्चन है हर साल इसमें से आते ही आते हैं। कभी जो है बेसिक थ्योरी में से क्वेश्चन होता है तो कभी करंट अफेयर के साथ जोड़कर क्वेश्चन होता है। तो सबसे पहले बात हम करेंगे टेक्नोलॉजी वर्ड जो यहाँ पर है अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी में। देखो, टेक्नोलॉजी जब भी कहीं जुड़ जाता है उसका मीनिंग होता है जो साइंस है, जो बेसिक जो साइंस होता है, जो एक जो एक सैद्धांतिक पक्ष होता है, थ्योरेटिकल नॉलेज जो होती है, उसको प्रैक्टिकल में कन्वर्ट करना। तो थ्योरेटिकल नॉलेज को जब प्रैक्टिकल में कन्वर्ट किया जाता है, प्रैक्टिकल उससे किए जाते हैं, उससे कोई उपयोगी मनुष्य के कल्याण के लिए उपयोगी जो कोई भी कार्य किया जाता है, कोई वस्तु बनाई जाती है, कोई सेवा बनाई जाती है, तो उसी को फिर हम क्या बोलते हैं, टेक्नोलॉजी। मतलब कि जो टेक्नो जो साइंस है, जो कि एक किताबी ज्ञान है, एक सैद्धांतिक ज्ञान है, उसको व्यवहार में उतार कर मनुष्य के कल्याण के लिए उपयोग करना, वो जाता है टेक्नोलॉजी। तो यहाँ पर जब Space technology, जब यहाँ पर शब्द जब जुड़ा है तो इसका मीनिंग क्या हो जाएगा कि अंतरिक्ष के क्षेत्र में जो विभिन्न प्रकार के अनुसंधान कार्य करना, साइंस का उपयोग अंतरिक्ष के क्षेत्र में करना, विभिन्न प्रकार के उपग्रह बनाना, विभिन्न प्रकार के प्रक्षेपण वाहन बनाना, विभिन्न प्रणालियों का विकास करना, दूसरे ग्रहों की खोज से संबंधित कार्य करना, और इन सब का जो उद्देश्य है वो मानव का कल्याण सुनिश्चित करने का उद्देश्य इन सब का होता है। तो अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी क्या हो जाएगा, मानव कल्याण को ध्यान में रखते हुए प्रौद्योगिकी का अंतरिक्ष के क्षेत्र में प्रयोग करना क्या हो जाएगा, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी। तो पहला तो वर्ड ये हो गया अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, Space technology क्या होता है, तो जो टेक्नोलॉजी है उसको स्पेस के क्षेत्र में यूज करना है, अंतरिक्ष के क्षेत्र में, और मानव कल्याण का उद्देश्य तो सदैव होगा ही होगा, क्योंकि टेक्नोलॉजी जो है इसका यदि मिसयूज होता है, गलत प्रयोग, जैसे मान लिया जो हथियार है यदि गलत प्रयोग होता है तो वो टेक्नोलॉजी का मिसयूज है, लेकिन उद्देश्य जो है मानव कल्याण का है। हथियार क्यों बनाए जा रहे हैं, कोई भी जो देश है अपनी रक्षा के लिए क्या बनाएगा, हथियार बनाएगा। लॉ एंड ऑर्डर के लिए क्या बनाए जाएंगे, एनफोर्समेंट कराने के लिए हथियार बनाए जाएंगे। तो हम यहाँ पर जो है पॉजिटिव पक्ष को लेते हैं, हालांकि टेक्नोलॉजी का मिसयूज भी होता है। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछते हैं कि सर मानव कल्याण का ही उद्देश्य यदि है तो फिर बताओ कि आतंकवादी यदि टेक्नोलॉजी का प्रयोग करने लगे तो, हाँ निश्चित रूप से आतंकवादी भी टेक्नोलॉजी का यूज करेंगे, लेकिन वो टेक्नोलॉजी का नकारात्मक पक्ष हो गया, हम कह सकते हैं कि इसका एक साइड इफेक्ट है। लेकिन कोई भी काम करने का उद्देश्य, ये जो विज्ञान को हम जो प्रौद्योगिकी जो बना रहे हैं, नई नई तकनीकें बना रहे हैं विज्ञान को यूज करके, तो उसका उद्देश्य मानव कल्याण ही होता है। तो अंतरिक्ष में, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी में जो है अंतरिक्ष यान, कृत्रिम उपग्रह, अंतरिक्ष स्टेशनों, ब्रह्मांड के अनुसंधान संबंधी जो है यहाँ पे कार्य किए जा रहे हैं। अब आप देखोगे, देखो अंतरिक्ष यानों का निर्माण, विभिन्न प्रकार के जो लॉन्च व्हीकल होते हैं, लॉन्च व्हीकल क्या होंगे, प्रक्षेपण यान, जिनके माध्यम से जो है उपग्रह को अंतरिक्ष में भेजा जाएगा, तो विभिन्न यानों का निर्माण करना।
कृत्रिम उपग्रहों का निर्माण करना। अंतरिक्ष स्टेशन, देखो अंतरिक्ष स्टेशन क्या है कि हमारे इस समय पर भी, आज के समय पर भी हमारी धरती से लगभग 430 किलोमीटर के आसपास ऊंचाई पर एक जो है अंतरिक्ष स्टेशन चक्कर काट रहा है। उसमें मानव भी रहते हैं, धरती से ही भेजे गए हैं। तो रिसर्च का उद्देश्य है और मानव कल्याण का ही उद्देश्य है, ब्रह्मांड के अनुसंधान संबंधी आदि यंत्रों का विकास किया जाएगा। तो Space technology में ये वाले काम किए जाएंगे, विभिन्न प्रकार के अंतरिक्ष यान बनाए जाएंगे, कृत्रिम उपग्रह बनाए जाएंगे, अंतरिक्ष स्टेशनों का विकास किया जाएगा। अमेरिका और रशिया, इन सारे देशों के जो है सम्मिलित सहयोग से वो स्पेस स्टेशन बना हुआ है। इन सब यंत्रों का विकास होगा और इन्हें अंतरिक्ष में प्रक्षेपित कर इनका उपयोग संचार, मौसम विज्ञान, रिमोट सेंसिंग, भूविज्ञान, समुद्र विज्ञान आदि क्षेत्र में किया जाएगा। अब आप कहोगे कि अंतरिक्ष में जो हम जैसे विभिन्न आ, हमने जैसे चंद्रयान मिशन किया है भारत ने, या मंगलयान से संबंधित मिशन किया है, तो हमको क्या फायदा उसका? देखो फायदा प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों रूप से होता है। प्रत्यक्ष रूप से जैसे हमारे उपग्रह यदि कोई भेजा है, वो हमको संचार प्रदान कर रहा है, मौसम की जानकारियां दे रहा है, सीधे सीधे कोई उपग्रह है। लेकिन मंगल पर हमने जो अपना एक मार्स ऑर्बिटर मिशन भेजा था, तो उसका क्या फायदा है? भाई मंगल से तो वहां से हम संचार की सुविधा हमको नहीं मिल रही है। लेकिन जब हमारे इसरो ने मार्स तक, मंगल तक अपना जो है उपग्रह पहुंचा दिया और पहले अटेम्प्ट में पहुंचा दिया, फर्स्ट अटेम्प्ट में ही मंगल तक पहुंच गए, क्योंकि बाकी जो भी देश मंगल तक पहुंचे, जैसे अमेरिका हुआ या जो है यूरोपियन यूनियन, वो सब कई अटेम्प्ट के बाद पहुंचे थे। अब बताओ यदि हमने वो तकनीक विकसित कर ली वहां तक पहुंचने की, तो हमको उसका लाभ मिलेगा कि नहीं मिलेगा? हमारी प्रतिष्ठा बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? हमारे जो लॉन्च व्हीकल है, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, हमको विदेशी उपग्रह लॉन्च करने से संबंधित ऑर्डर मिलने लगेंगे। हमारे जित, हमारा जितना हमारा जो अंतरिक्ष का क्षेत्र विकसित होगा, उतना ही हमारा जो रक्षा क्षेत्र में भी हमको क्या मिलेगा, उसका फायदा मिलेगा। क्योंकि ये जो लॉन्च व्हीकल जो होते हैं, ये जो रॉकेट लॉन्चिंग जो तकनीक का विकास होता है, तो मिसाइलों का विकास भी इसके साथ ही जुड़ा होता है। तो प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष बहुत सारे लाभ होते हैं। फिर लोगों में जागरूकता बढ़ेगी। तो बहुत सारे काम होते हैं हमारे अंतरिक्ष में अनुसंधान से संबंधित, जिसमें हमारे प्रत्यक्ष अनेक क्षेत्रों में काम होता है और अप्रत्यक्ष लाभ भी मिलता है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर बात हमने ये डिस्कस की कि अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी क्या है, उद्देश्य उसका क्या होता है। अब देखो एक यहाँ पे एक परिभाषा आती है, तो भाई आखिर ये बताओ कि अंतरिक्ष क्या होता है, अंतरिक्ष क्या होता है? देखो नॉर्मली बहुत सारी जगह पर हम ऐसा पढ़ लेते हैं कि जहां पर वायु खत्म हो जाती है वहां पर अंतरिक्ष होता है। एक्चुअल में ये डेफिनेशन नहीं है। हमारे वायुमंडल की जो वायु है वो तो लगभग लगभग बहुत ही ऊपर जाने पर विरल हो जाती है, लेकिन 10,000 किलोमीटर की ऊंचाई तक भी हमको हाइड्रोजन जो है गैस मिल सकती है। तो वायु तो बहुत अधिक ऊंचाई पर है, तो आखिर में फिर अंतरिक्ष किसको कहा गया? देखो इसके निर्धारण के लिए क्या जो है एक मानक उपयोग किया गया और वो बनाया है फेडरेशन एरोनॉटिक्स इंटरनेशनल ने। हमारी धरती के ऊपर यदि हम धरती की बात करें, धरती के ऊपर लगभग 100 किलोमीटर, हम इस पे 100 ही मानते हैं, 100 किलोमीटर की ऊंचाई पर एक काल्पनिक रेखा मानी गई है। उस काल्पनिक रेखा को नाम दिया गया है Karman line, कार्मन रेखा। 100 किलोमीटर की ऊंचाई पर एक काल्पनिक रेखा मानी गई है, कार्मन रेखा। इस कार्मन रेखा के जो क्षेत्र यहां तक आ जाता है, यहां पर वायु बहुत ही विरल हो जाती है। वायु खत्म नहीं होती है, वायु विरल हो जाती है। और कितनी ऊंचाई है इसकी? सिर्फ यहां पर 100 किलोमीटर। तो 100 किलोमीटर के ऊपर जाने पर वायु इतनी विरल हो जाती है, वायु का घनत्व इतना कम हो जाता है कि यहाँ पर कोई सामान्य वायुयान अब यहाँ पे उड़ान नहीं भर सकता। हमारे जो सामान्य वायुयान होते हैं, हम देखते हैं, जैसे हम देखते हैं हमारे आसमान में हेलीकॉप्टर, वायुयान, ये हमारे वायुमंडल में जो है ये अपनी गति करते हैं। लेकिन अब ये जो वायुयान है ये वायु को पीछे की तरफ जोर से छोड़ता है, आगे की तरफ बढ़ता है। लेकिन इस ऊंचाई पर जाने पर जो है ये अब गति नहीं कर सकता। तो 100 किलोमीटर के ऊपर तो कौन उड़ान भर पाएगा? वहां पर स्पेशल तकनीक से बने हुए जो लॉन्च व्हीकल है, एक प्रकार के अंतरिक्ष यान है, स्पेस क्राफ्ट है, वही इस ऊंचाई पर क्या कर पाएंगे फिर गति इस पर या इसके ऊपर पर। तो 100 किलोमीटर की ऊंचाई पर जो कार्मन रेखा है इसको एक सीमा मान लिया गया है अंतरिक्ष की, कि 100 किलोमीटर के ऊपर जाने पर अंतरिक्ष प्रारंभ हो जाता है और 100 किलोमीटर के नीचे जो है वो हमारा पृथ्वी का वायुमंडल है। नीचे उड़ने वाले जो यान है वो होते हैं एयरक्राफ्ट, और 100 किलोमीटर के ऊपर वाले जो यान होते हैं वो होते हैं स्पेसक्राफ्ट। तो एयरक्राफ्ट और स्पेसक्राफ्ट, तो सामान्य रूप से कार्मन रेखा को ही अंतरिक्ष की शुरुआत की रेखा यहाँ पर माना जाता है। और ये क्या है, 100 किलोमीटर की ऊंचाई पर है, बासठ मील, और एक काल्पनिक रेखा है। अंतरिक्ष संधियों और एरोस्पेस रिकॉर्ड्स में इसको मान्यता प्राप्त है। जैसे मैंने बोला एयरक्राफ्ट और स्पेसक्राफ्ट, तो किसके आधार पर हो गया? कार्बन रेखा के आधार पे। कार्बन रेखा के नीचे तो जो है हमारे एयरक्राफ्ट सामान्य रूप से उड़ सकते हैं, इसके ऊपर नहीं जा सकते। इसके ऊपर कौन जाएंगे? स्पेसक्राफ्ट ही जाएंगे। स्पेसक्राफ्ट यहां से उड़ान भरकर ऊपर की तरफ जाएंगे। प्लस हमारा समझौता है इंटरनेशनल लेवल पर, बाहरी अंतरिक्ष संधि है कि अंतरिक्ष में किसी भी प्रकार का कोई हथियारों का संग्रह संबंधित काम या परमाणु बम विस्फोट का परीक्षण करना, इस प्रकार का कोई भी काम यहाँ पर नहीं हो सकता। तो उसमें फिर अंतरिक्ष किसको माना है? ये 100 किलोमीटर की लाइन है, इसको कानूनी रूप से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त है। तो 100 किलोमीटर की लाइन को मान्यता प्राप्त है। यहाँ वायुमंडल बहुत ही ज्यादा विरल हो जाता है और सामान्य एयरक्राफ्ट यहाँ पर गति नहीं कर पाते। इससे ऊपर उड़ने वाले जो यान होते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? स्पेसक्राफ्ट। तो 100 किलोमीटर के ऊपर क्या कहलाएंगे? स्पेसक्राफ्ट कहलाएंगे। और 100 किलोमीटर के नीचे होते हैं हमारे एयरक्राफ्ट। और ये किसने निर्धारित किया था? फेडरेशन एरोनॉटिक्स इंटरनेशनल ने, FAI के द्वारा ये जो है कार्मन रेखा निर्धारित की गई। अब यहां पर हमने ये जाना कि अंतरिक्ष क्या है, हम 100 किलोमीटर के ऊपर अंतरिक्ष की शुरुआत मानते हैं। अब एक प्रश्न यहां पर है छोटा सा, Space time.
Space time क्या है? देखो Space time का कंसेप्ट ये बोलता है, सामान्य रूप से क्या होता है कि हम जो है सामान्य रूप से जो माना जाता है तीन विमा मानी जाती हैं, लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई। सामान्य रूप से जो विमा होती है वो तीन होती हैं। उसमें हम जैसे एक्स वाई जेड एक्सिस पर बता देते हैं, एक्स अक्ष, वाई अक्ष और जेड अक्ष। तो लंबाई और चौड़ाई और ऊंचाई, तो ये तीन विमाएं सामान्य रूप से मानी जाती हैं। अंतरिक्ष जो है वैसे हम देखिए थ्री डायमेंशनल है, हमको सारा कुछ हमारा ब्रह्म, ये जो हमारा पूरा ब्रह्मांड हमको सामान्य रूप से दिखाई दे रहा है, हम हम जो एक दूसरे को देख रहे हैं, जो हम सामान्य रूप से हमारी आंखों से देखते हैं, ये भी थ्री डी ही होता है, त्रिविमीय होता है। हमको यहाँ पर जो है तीन विमाओं में हमको नजर आ रहा है सीधे सीधे। लेकिन बहुत सारे विद्वान अंतरिक्ष के क्षेत्र में मानते हैं कि अंतरिक्ष जो है वहां पर एक चौथी विमा भी जुड़ी हुई है, समय की विमा। तो, तो अंतरिक्ष को विद्वान जो है चतुर्विमीय या चार विमा वाला मानते हैं। तो आधुनिक वैज्ञानिक अंतरिक्ष को त्रिविमीय के स्थान पर चार विमीय मानते हैं, त्रिविमीय नहीं मानते, चार विमा वाला मानते हैं। और चौथी विमा कौन सी है? समय की। चौथी विमा क्या है? समय की विमा। अभी मैं आपको बताऊंगा कि देखो कैसे, क्या आप भूतकाल की किसी वस्तु को या कोई वस्तु जो नष्ट हो चुकी है उसको देख सकते हो असली में? ऐसा संभव है। अभी मैं आपको बताऊंगा कैसे, समय किस समय का मामला है वहां पर। तो आप देखोगे कि Space time क्या होता है कि त्रिविमीय अंतरिक्ष और समय का संयोजन Space time कहलाता है। तो तीन विमा वाला अंतरिक्ष है और समय उसके साथ जुड़ेगा तो क्या कहलाएंगे उसको? Space time कहेंगे। और बहुत सारे विद्वान कहते हैं कि अंतरिक्ष त्रिविमीय नहीं है, चतुर्विमीय होता है, टाइम वहां पर जुड़ा है। अंतरिक्ष और समय की निरंतरता को मिंकोवस्की स्पेस भी कहते हैं। विद्वान के नाम पे ही है मिंकोवस्की स्पेस, Space time. अब देखो यहाँ पर एक छोटा सा उदाहरण है, इसी से जुड़ा हुआ ही है, आप समझने के लिए आप देखोगे। प्रश्न है, क्या समाप्त हो चुकी वस्तु को देख पाना संभव है? कोई वस्तु जो समाप्त हो चुकी है क्या उसको देखा जा सकता है? अब देखो एक प्रश्न, पहले यहां पर एक पॉइंट है, एक समय का मात्रक होता है एक प्रकाश वर्ष, प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक होता है। देखो अब एक पॉइंट है कि क्या जो है हम क्या समाप्त हो चुकी वस्तु को देख पाना संभव है? तो इस पॉइंट को हम देखो कैसे डिस्कस कर सकते हैं। एक जो है दूरी को मापने का मात्रक होता है उसको हम कहते हैं प्रकाश वर्ष। और प्रकाश वर्ष क्या होता है? प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी, प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय दूरी। अब एक वर्ष में प्रकाश कितनी दूरी तय कर पाएगा? एक पॉइंट बताओ, क्या प्रकाश का वेग तीन गुना दस की पावर आठ मीटर पर सेकंड होता है कि नहीं होता है? होता है। तो अब देख सकते हैं कि सूर्य से जो प्रकाश पृथ्वी तक आता है उसमें भी हम कहते हैं लगभग लगभग जो है हमारे आठ मिनट के लगभग वहाँ समय लगता है। तो एक जो ये जो हमारे प्रकाश है ये आखिर में कितना दूरी तय कर पाएगा एक वर्ष में, उसको हम कहते हैं एक प्रकाश वर्ष। अब एक बात सोच के देखो, हम मान लिए यहाँ पर हमारी अर्थ है, नीचे हमारी अर्थ है, धरती पर है हम, और धरती से दूर ये कोई तारा है, और मान लिया ये जो तारा है ये हमसे है दूर पांच प्रकाश वर्ष। कितना दूर है? पांच प्रकाश वर्ष दूर है। तो आप देखोगे इस तारे से धरती पर इसका प्रकाश आने में कितना समय लगेगा। यदि मान लिया आज यहां पर कोई जो है प्रकाश प्रारंभ हुआ और प्रकाश चलकर आया पृथ्वी पर, पृथ्वी पर आज यदि कोई प्रकाश आ रहा है, आज पृथ्वी से यदि ये तारा दिख रहा है, तो वो प्रकाश कितना समय पहले चला होगा? वो प्रकाश यहां से पांच प्रकाश वर्ष, मतलब पांच वर्ष पहले चला होगा, और पांच वर्ष पहले चला प्रकाश और आखिर में वो कहां तक पहुंचा? हमारी धरती तक हमको दिखने लगा। क्योंकि इतना ज्यादा दूर है, तो दूरी इतनी ज्यादा है कि प्रकाश एक साल में एक प्रकाश वर्ष चलेगा, तो पांच साल में प्रकाश जो है वो पांच प्रकाश वर्ष चल के यहाँ पे आएगा। अब एक पॉइंट सोचो, मान लिया ये जो तारा है ये तारा नष्ट हो गया, ये तारा क्या हो गया? नष्ट हो गया। नष्ट होने के बाद अब ये प्रकाश देना क्या कर देगा? बंद। लेकिन आप देखोगे इसके नष्ट होने से पहले जो प्रकाश चल चुका था, इसके नष्ट होने से पहले, नष्ट होने से पहले जो प्रकाश चल चुका था, नष्ट होने से पहले का प्रकाश जो है वो हमारी धरती तक पहुंचता रहेगा, और ये जो ये यहां पर नहीं है फिर भी हमको ये दिखाई देता रहेगा। तो अंतरिक्ष में बहुत सारे तारे ऐसे होते हैं जो आज अपनी उस जगह पर नहीं है, वो खत्म हो चुके हैं, लेकिन उनसे जो प्रकाश चल चुका था, उनके खत्म होने से पहले जो प्रकाश चल चुका था वो आज तक भी हम तक पहुंच रहा है। तो आप सोच के देखो, क्या आप, क्या इस तरीके से हम भूतकाल को देख नहीं रहे क्या? जो है अनेक तारों के रूप में, अनेक तारों के रूप में हम भूतकाल में भी हम भूतकाल को देख पाते हैं। देखो ये पॉइंट जो है ये आपकी ट्वेल्थ एनसीईआरटी का पॉइंट है, ट्वेल्थ एनसीईआरटी का एक पॉइंट है बायोलॉजी में।
वहां का एक पॉइंट मैंने उठाया यहाँ पर साइंस टेक में कि तारे जो है बहुत दूर हैं, नष्ट हो गए हैं कई तारे, लेकिन प्रकाश फिर भी आ रहा है, तो भी वो नजर आ रहे हैं। तो क्या भूतकाल को देखना संभव है? अब क्वेश्चन है, हाँ भूतकाल को हम देख पा रहे हैं इस तारों के रूप में। तो आप देखोगे जो अंतरिक्ष है, यहाँ पर जो हमने कहा कि समय की विमा भी साथ में जुड़ी हुई है, त्रिविमीय अंतरिक्ष नहीं है, चतुर्विमीय अंतरिक्ष है। तो इस रूप में भी हम इसको समझ सकते हैं, क्योंकि जब हम आसमान में देख रहे हैं, अंतरिक्ष में देख रहे हैं, तारों को देख रहे हैं, बहुत सारे तारे वहां पर है ही नहीं। अब यहाँ पर एक पॉइंट है बाहरी अंतरिक्ष संधि। देखो ये बाहरी अंतरिक्ष संधि क्या है, इसका हमको थोड़ा सा इसको पॉइंट याद रखने हैं इसके बाहरी अंतरिक्ष संधि के। मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था Karman line, मैंने एक रेखा बताई थी, रेखा का नाम था कार्मन रेखा, कार्मन रेखा। और एक कार्मन रेखा की ऊंचाई कितनी है? 100 किलोमीटर की ऊंचाई पर है कार्मन रेखा। अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कानूनी रूप से मान्यता प्राप्त है कार्मन रेखा को, और कार्मन रेखा के बाहर, कार्मन रेखा के ऊपर क्या माना जाता है? अंतरिक्ष, और इसके नीचे जो है वो माना जाता है वायुमंडल। तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक बाहरी अंतरिक्ष संधि हुई, और ये संधि हुई है 10 अक्टूबर 1967 को जो है लागू हुई है, प्रभावी हुई है ये संधि, और भारत ने भी इस पर साइन की 1982 में, रेटिफिकेशन किया भारत ने 1982 में। तो ये क्या कहती है कि बाहर के जो अंतरिक्ष है, कार्बन रेखा के बाहर जो अंतरिक्ष वाला भाग है, उस अंतरिक्ष वाले भाग में वहां पर जो है हमेशा ऐसे मानव कल्याण के ही कार्य हो सकते हैं, वहां पर किसी भी प्रकार के विनाशकारी हथियारों से संबंधित जो है कोई कार्य वहां पर नहीं हो पाएंगे। तो चंद्रमा, मंगल और अन्य खगोलीय पिंडों सहित अंतरिक्ष का अन्वेषण करना और उपयोग करना भागी राष्ट्र, भागीदार राष्ट्र जो है हमेशा सकारात्मक कार्य ही करेंगे। उनके कार्यों पर एक तरीके से ये संधि जो है उनको रेगुलेट करती है, उनको नियमित करती है कि आपको किस तरीके से काम करना है। और अंतरिक्ष में किसी भी प्रकार के व्यापक विनाश के हथियार नहीं रखे जा सकते। ऐसा नहीं है कि हम अंतरिक्ष में अपने जो है स्पेस स्टेशन जैसे बना हुआ है ऐसे हथियारों के केंद्र बना ले जहां पर व्यापक विनाश के हथियार रखे जाएं। तो ये जो संधि है उसके ऊपर क्या लगाती है, प्रतिबंध लगाती है। तो बाहरी अंतरिक्ष संधि 1967 से प्रभावी हुई है और भारत जो है, भारत भी संधि में शामिल है और 1982 में भारत ने संधि का क्या किया था, समर्थन किया था। तो ये पॉइंट हमको याद रखना है अच्छे से। अब जो हमारा पॉइंट है वो है कक्षा या Orbit, इसे हम अपने नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।